नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी के साथ परीक्षा पर चर्चा, Jharkhand के शुभम मांझी करेंगे संवाद। 1 अप्रैल को दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम में आयोजित होने वाले परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम के लिए Jharkhand के जामताड़ा केंद्रीय विद्यालय के शुभम मांझी का चयन किया गया है। वे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सीधा संवाद करेंगे। बता दें, शुभम मांझी केंद्रीय विद्यालय जामताड़ा में 10वीं कक्षा के छात्र हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से वे परीक्षा को लेकर होने वाली तनाव के बारे में सवाल पूछेंगे। कार्यक्रम में शामिल होने के लिए वे अपने अभिभावक के साथ दिल्ली के लिए निकल चुके हैं। 1 अप्रैल को दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम में परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। इसके लिए Jharkhand के जामताड़ा से शुभम मांझी का चयन किया गया है। मुख्यमंत्री छात्रवृत्ति योजना के लिए आवेदन शुरू। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा के लिए आवेदन जमा करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इच्छुक विद्यार्थी 30 अप्रैल तक Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन फॉर्म जमा कर सकते हैं। जमा किए गए आवेदन को जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा सत्यापन किया जाएगा, जबकि परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र जारी होने की घोषणा जैक द्वारा बाद में की जाएगी। जो विद्यार्थी कक्षा 8 में पढ़ते हैं और जिनकी 7वीं में 55% अंक आए हैं, वही परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। बता दें, परीक्षा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के छात्रों को 5% तक छूट दी जाएगी। जिन छात्रों का चयन होगा उन्हें कक्षा 9 से 12वीं तक हर साल बारह हजार रुपये की छात्रवृत्ति दी जाएगी। आपको बता दें कि छात्रवृत्ति के लिए हर साल 5,000 विद्यार्थियों का चयन किया जाएगा। यूपी को हराकर हॉकी Jharkhand की टीम सेमीफाइनल में पहुंची। 12वीं राष्ट्रीय जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप 2022 में हॉकी Jharkhand की टीम ने यूपी को 4-0 से पराजित कर सेमीफाइनल में पहुंची। टीम Jharkhand की ओर से दीपिका सोरेंग, रजनी केरकेट्टा, एलिन डुगडुग और प्रमोदनी योगी लकड़ा ने गोल कर अपनी टीम को सेमीफाइनल में पहुंचाया। हॉकी Jharkhand का अगला सेमीफाइनल मैच 2 अप्रैल 2022 को हॉकी महाराष्ट्र से होगा। लोहरदगा में बाल संरक्षण इकाई में वैकेंसी। लोहरदगा डीसी डॉक्टर बाघमरे प्रसाद कृष्ण ने जिला बाल संरक्षण इकाई में खाली पदों को जल्द भरने का निर्देश दिया। साथ ही डीसी ने जिला बाल संरक्षण समिति सह जिला चाइल्ड लाइन एडवाइजरी बोर्ड की त्रैमासिक बैठक में अधिकारियों को कई आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। बैठक की अध्यक्षता करते हुए डीसी डॉक्टर कृष्ण ने जिला बाल संरक्षण इकाई के 13 रिक्त अनुबंध पदों को भरने की प्रक्रिया पूर्ण करने का निर्देश दिया। साथ ही बाल संरक्षण समिति को सलाह दी गई कि बाल संरक्षण के क्षेत्र में समग्र कार्य की जाए।
डॉक्टर अर्चना मौत मामला, डॉक्टरों ने लगाया काला बिला। राजस्थान में डॉक्टर अर्चना पर मुकदमे का मामला Jharkhand पहुँच गया है। राजस्थान के दौसा में गर्भवती की मौत के बाद डॉक्टर अर्चना कुमारी पर मुकदमा दर्ज कर दिया गया। इससे डॉक्टर अर्चना ने आत्महत्या कर ली। इसके खिलाफ S N M M C H के डॉक्टरों ने काला बिला लगाकर विरोध जताया। उस राज्य के पुलिस प्रशासन एवं मरीज के परिजनों द्वारा डॉक्टर को मानसिक रूप से प्रताड़ित करने का आरोप लगाया है। दौसा के लालसोट कस्बे की डॉक्टर अर्चना शर्मा के सुसाइड केस में समूचे राजस्थान को हिलाकर रख दिया है। वार्षिक शुल्क के विरोध में डीएवी गेट पर अभिभावकों का धरना। डीएवी पब्लिक स्कूल कोयला नगर के अभिभावकों ने गुरुवार को स्कूल गेट के सामने धरना दिया। अभिभावकों ने प्रदर्शन करते हुए वर्ष 2020 व 2021 का वार्षिक शुल्क लेने का विरोध किया। अभिभावकों ने स्कूल प्रबंधन पर आरोप लगाते हुए कहा कि राज्य सरकार का स्पष्ट निर्देश है कि कोरोना महामारी के कारण जब तक ऑनलाइन क्लास संचालित हुई, स्कूलों को सिर्फ मासिक शुल्क लेना है। ऑफलाइन क्लास संचालित होने पर समानुपातिक वार्षिक शुल्क लिया जा सकता है, लेकिन डीएवी कोयला नगर के अभिभावकों व बच्चों पर दोनों वर्ष का वार्षिक शुल्क लेने का दबाव डाला जा रहा है। सेवा समाप्त करने का भारी विरोध, विधायक आवास पर पोषण सखियों का प्रदर्शन। पोषण सखियों की सेवा समाप्ति के विरोध में पोषण सखियों का आंदोलन तेज हो गया है। पूर्व निर्धारित आंदोलनात्मक कार्यक्रम के तहत गुरुवार को पोषण सखियों ने अपने क्षेत्र के विधायकों के आवास के समक्ष धरना प्रदर्शन किया। Jharkhand प्रदेश आंगनबाड़ी कर्मचारी पोषण सखी संघ के तत्वावधान में काठीकुंड में शिकारीपाड़ा के विधायक नलिन सोरेन के आवास के समक्ष धरना प्रदर्शन किया। प्रदेश अध्यक्ष मैनुअल मुर्मू ने बताया कि 24 मार्च को पोषण सखी को Jharkhand सरकार ने हटा दिया है, जिसका हम लोग विरोध कर रहे हैं। सरहुल पर आदिवासी समाज ने फिर उठाए सरना कोड की मांग। सरहुल को लेकर इन दिनों राजधानी Ranchi समेत पूरे Jharkhand में आदिवासी समाज का बड़ी संख्या में जुटान हो रहा है। Ranchi के मुड़मा में गुरुवार को हुई एक कार्यक्रम में शामिल हुए आदिवासी नेताओं ने सरना धर्म कोड लागू करने और आदिवासी समाज में धर्मांतरण को रोकने की पुरजोर मांग की। आदिवासी नेता ने कहा कि इन दोनों मांगों के बगैर सरहुल के उत्सव का कोई मतलब नहीं। राजीपड़ा प्रार्थना सभा के अध्यक्ष और धर्मगुरु बंधन तिग्गा ने कहा कि जिस तरह से सरना कोड का मामला केंद्र से वापस लौट गया वह सही नहीं है। उन्होंने बताया कि इस मामले को राज्यपाल के पास भेजे बगैर केंद्र के पास भेज दिया गया था, जिसे केंद्र ने वापस राज्य को भेज दिया है।
प्रधानाध्यापक से रंगदारी मांगने के तीन आरोपित गिरफ्तार। dumka के निजी स्कूल के प्रधानाध्यापक से रंगदारी मांगने के आरोप में मुफस्सिल थाना पुलिस ने एक नाबालिग समेत तीन को गिरफ्तार कर गुरुवार को जेल भेज दिया है। गिरफ्तार आरोपित में थाना क्षेत्र के गादी कोरैया निवासी बटेश कुमार सिंह, जिले के जामा थाना क्षेत्र के जामा गांव निवासी सामेश हंसदा एवं थाना क्षेत्र के ही जरुआडीह गांव निवासी नाबालिग है। बता दें, सामेश हंसदा मूल रूप से जिले के गोपी कांदर थाना क्षेत्र के कुडम्बा गांव निवासी है। यह जानकारी प्रेस वार्ता में थाना प्रभारी सह इंस्पेक्टर उमेश राम ने दी है। Jharkhand में कोरोना के छह नए मामले मिले हैं, जबकि तेरह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या अठहत्तर है। भारत में 1225 नए केस मिले हैं, जबकि पंद्रह सौ चौरानवे मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या उनतीस हज़ार पाँच सौ सतहत्तर है। खतियानी महाजुटान में आंदोलन तेज करने का आह्वान। खतियान आधारित स्थानीय नीति की मांग को लेकर छात्र नेता टाइगर Jairam Mahto के नेतृत्व में आंदोलन लगातार जारी है। बता दें, जयराम ने राज्यपाल से भी मुलाकात की थी। राज्यपाल से मुलाकात के बाद उनका हौसला और बढ़ गया है। राजगंज के बगदाहा में गुरुवार 31 मार्च को खतियानी महाजुटान में सैकड़ों की संख्या में महिलाओं ने भी शिरकत की। कार्यक्रम से पहले मीडिया से बात करते हुए जयराम ने कहा कि भले ही जनता अब उन्हें आने वाले वक्त के लिए भावी मुख्यमंत्री के रूप में देख रही है, लेकिन उनके अंदर सिर्फ अपनी झारखंडी मूलवासियों के लिए आंदोलन की चाहत है। यह आंदोलन अगर उन्हें किसी मुकाम पर पहुंचाता है तो उससे इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन यहाँ के जल, जंगल, जमीन के साथ प्राकृतिक संसाधनों का दोहन करने वाले लोगों और खनन क्षेत्र में मजदूरों के शोषण को लेकर भी वह आने वाले वक्त में आवाज़ उठाएंगे। विद्यार्थियों के ओएमआर व उत्तर पुस्तिका मूल्यांकन की प्रक्रिया शुरू। Jharkhand शिक्षा परियोजना के निर्देशानुसार गुरुवार को Jharkhand के विद्यार्थियों का ओएमआर वर्ग पाँचवीं, छठी और सातवीं का मूल्यांकन किया गया। वहीं क्लास तीन और चार को प्रश्न सह उत्तर पुस्तिका पर मूल्यांकन कार्य किया गया। इसी क्रम में गुरुवार को उत्क्रमित उच्च विद्यालय न्यू कॉलोनी में आदित्यपुर के वर्ग तृतीय से सप्तम तक पाँच सौ पैंसठ विद्यार्थियों का मूल्यांकन किया गया और उत्तर पुस्तिका व ओएमआर सीट प्रखंड कार्यालय में जमा किया गया। इसकी जांच के बाद विद्यार्थियों का परिणाम घोषित किया जाएगा। East zone senior badminton championship 2022 संपन्न। East zone senior badminton championship 2022 में उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के खिलाड़ियों का दबदबा दिखा। मेंस सिंगल में जहां यूपी के रंजन यादव विजेता बने, वहीं उत्तराखंड के ध्रुव रावत उप विजेता रहे। इसी तरह वुमेन्स सिंगल के यूपी की इंटरनेशनल खिलाड़ी तनिषा सिंह ने अपने ही राज्य की काजल पवार को परास्त कर खिताब पर कब्जा जमाया। बता दें, मिक्स डबल में उत्तराखंड के ध्रुव रावत व उन्नति बिष्ट की जोड़ी ने उत्तराखंड के प्रवण और यूपी की तनिषा सिंह की जोड़ी को परास्त किया है। कोडरमा के डोमचांच में तालाब में नहाने गए तीन बच्चों की डूबने से मौत। कोडरमा जिला के डोमचांच थाना क्षेत्र अंतर्गत सिमरिया के मन्ना आहर में गुरुवार को नहाने के क्रम में डूबने से तीन बच्चों की मौत हो गई। मृतकों की पहचान आठ वर्षीय पुष्कर कुमार यादव, पिता पिंकू यादव, सात वर्षीय नीतीश कुमार, पिता रंजन यादव, आठ वर्षीय खुशी कुमारी, पिता रंजीत सिंह के रूप में हुई है। नीतीश अपने मामा के घर आया था। जानकारी के मुताबिक तीनों बच्चे नहाने के लिए गांव में स्थित मन्ना आहर में गए थे। यहां नहाने के क्रम में वे गहरे पानी में डूब गए। चारा घोटाला मामले में विशेष अदालत का बड़ा फैसला। चारा घोटाला के आरोपितों की संख्या में सबसे बड़े एवं अंतिम मामले में चार आरोपितों को अदालत ने फरार घोषित करते हुए गिरफ्तार वारंट जारी किया है। सीबीआई के विशेष न्यायाधीश विशाल श्रीवास्तव की अदालत ने सभी आरोपितों को 31 मार्च तक बयान दर्ज करा लेने का निर्देश दिया था। इसमें से 127 आरोपितों ने ही अपना बयान दर्ज कराया। अंतिम दिन गुरुवार को रीमा बनाइक, हरीश कुमार खन्ना, श्याम नंदन सिंह और सूरज गांधी उर्फ सुनील गांधी का बयान दर्ज किया गया, जबकि चार आरोपित डॉक्टर के के शरण, फूल सिंह, प्रदीप कुमार चौधरी एवं सुशील कुमार ने कोर्ट के आदेश को नजरअंदाज कर दिया। Jharkhand में रिकॉर्ड स्तर पर हुई धान खरीदारी। Jharkhand में किसानों से न्यूनतम समर्थन मूल्य पर धान की खरीद के लक्ष्य को राज्य सरकार तय मियाद 31 मार्च तक नहीं साध सकी, लेकिन धान खरीद का आंकड़ा संतोषजनक आवश्यक है। वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए राज्य सरकार ने 80 लाख क्विंटल धान खरीद का लक्ष्य तय किया था, जिसके सापेक्ष 31 मार्च तक सड़सठ लाख क्विंटल से अधिक धान की खरीदारी की प्रक्रिया पूरी कर ली गई। यह अब तक का सर्वाधिक आंकड़ा है। Jharkhand में जिस स्तर पर धान की खरीद इस बार हुई है, उतनी इससे पहले कभी नहीं हुई। Jharkhand सरकार इस आंकड़े से संतुष्ट जरूर है, लेकिन अभी भी ये तय लक्ष्य से काफ़ी दूर है, जिसे पाना सरकार के लिए अभी भी चुनौती बनी हुई है। स्वास्थ्य से जुड़ी योजनाओं के लिए 100 करोड़ की स्वीकृति। वित्तीय वर्ष 2021-22 की समाप्ति के पूर्व स्वास्थ्य से 100 करोड़ रुपए से अधिक योजनाओं की स्वीकृति दी गई। अगले दिन गुरुवार को इन योजनाओं की राशि आवंटित की गई। इसके तहत कई योजनाओं में राशि की निकासी कर विभिन्न एजेंसियों के बैंक या पीएल खाते में रखने के निर्देश दिए हैं, ताकि आने वाले दिनों में राशि का उपयोग संबंधित योजनाओं में किया जा सके। वहीं 15 प्रतिशत ही राशि निकासी करने की अधिसीमा को भी शिथिल कर इससे अधिक की राशि की निकासी कुछ योजनाओं में की गई।
बोकारो डीसी के नाम पर ठगी। साइबर अपराधियों ने बोकारो डीसी कुलदीप चौधरी का फर्जी व्हाट्सएप ऐप बनाकर जिले के कई बीडीओ सीओ से अमेजन गिफ्ट कार्ड के नाम पर ठगी का प्रयास किया। इसमें किसी साइबर अपराधी ने अमेजन से गिफ्ट कार्ड खरीदने और अन्य बात कहते हुए ठगी का प्रयास किया। बोकारो पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। जानकारी के अनुसार बुधवार को बोकारो डीसी के फोटो लगे एक व्हाट्सएप नंबर से उनके अधीनस्थ पदाधिकारियों को मैसेज गया। मैसेज में कहा गया कि मैं एक जरूरी मीटिंग में व्यस्त हूं और सीमित कॉल ही अपडेट कर सकता हूं, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, क्या तुम अमेजन गिफ्ट कार्ड का इस्तेमाल करते हो? साइबर फ्रॉड ने अमेजन गिफ्ट वाउचर की मांग की। धनबाद जज मौत हादसा नहीं। जज उत्तम आनंद की मौत दुर्घटना से नहीं बल्कि सुनियोजित और जानबूझकर की गई हत्या है। गुरुवार को धनबाद पहुंची गुजरात गांधीनगर डीएफएस डिवीजन के असिस्टेंट डायरेक्टर व फोरेंसिक साइकोलॉजी के डॉक्टर हेमा विनोद चंद्र आचार्य ने सीबीआई के विशेष न्यायाधीश रजनीकांत पाठक की अदालत में अपनी गवाही में उक्त बातें कही। कोर्ट ने गुरुवार को ऑटो चालक लखन वर्मा की जमानत अर्जी खारिज कर दी। सीबीआई की ओर से डॉक्टर आचार्य को इस मामले में 28वें गवाह के रूप में कोर्ट के समक्ष पेश किया गया था। वासंतिक नवरात्र कल, कलश स्थापना की तैयारी पूरी। चैत्र माह शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा पर नौ संवत्सर के साथ शनिवार से वासंतिक नवरात्र शुरू होगा। इसी दिन हिंदू नव वर्ष विक्रम संवत दो हज़ार उनासी आरंभ होगा। वासंतिक नवरात्र के लिए शनिवार को अति शुभ मुहूर्त में कलश स्थापना होगी। नवग्रह स्थापना, ध्वजारोपण के साथ प्रथम मां शैलपुत्री की पूजा होगी। इसके बाद मां भगवती श्री श्रद्धालु आराधना में लीन हो जाएंगे। बता दें नवरात्र पर शहर के कई मंदिरों में विशेष अनुष्ठान होगा। शास्त्रीय दृष्टिकोण से इस बार नौ दिनों का नवरात्र होगा। चुटिया प्राचीन श्री राम मंदिर में सतचंडी महायज्ञ अनुष्ठान भी होगा। Jharkhand विधानसभा के अपर सचिव विनय सिंह सेवानिवृत्त। Jharkhand विधानसभा सचिवालय के अपर सचिव पद से गुरुवार को विनय कुमार सिंह सेवानिवृत्त हो गए। विस सचिवालय के सेंट्रल हॉल में विदाई समारोह का आयोजन किया गया। उन्होंने 9 जून 1980 को बिहार विस में सहायक के रूप में योगदान दिया था और 6 अगस्त 2004 को कैडर विभाजन के बाद अवर सचिव के पद पर Jharkhand विस को योगदान दिया। पद सोपान में प्रोन्नति पाते हुए 31 अक्टूबर 2013 को अपर सचिव बने।
अनुबंधित सहायक प्राध्यापकों ने काली पट्टी लगाकर किया विरोध। जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग के अनुबंधित सहायक प्राध्यापकों ने गुरुवार को रांची विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर कामिनी कुमार और ऑडिट टीम के समक्ष काली पट्टी लगाकर विरोध किया। प्रधानाध्यापकों का कहना था कि मानदेय संबंधित संचिका पिछले एक वर्ष से पूर्व विभागाध्यक्ष सह समन्वयक डॉक्टर हरि उरांव के पास पेंडिंग है। इस पर कुलपति ने मानदेय संबंधित संचिका को देखा और आश्वासन दिया कि निरीक्षण करने के बाद भुगतान की प्रक्रिया आगे बढ़ाई जाएगी। Jharkhand में थाली व घंटी बजाकर महंगाई का विरोध। महंगाई के खिलाफ कांग्रेस का महंगाई मुक्त भारत अभियान शुरू हो गया है। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी की ओर से 31 मार्च गुरुवार को थाली व घंटी बजाकर महंगाई मुक्त भारत अभियान की शुरुआत की गई। पार्टी की ओर से 7 अप्रैल तक तीन चरणों में चरणबद्ध आंदोलन किया जाएगा। महंगाई के बहाने कांग्रेस ने केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर निशाना साधा है। एम एस धोनी Jharkhand के बड़े करदाता। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने इस बरस एडवांस टैक्स के रूप में 38 करोड़ रुपए का भुगतान किया है। एडवांस टैक्स के रूप में जमा की गई रकम के आलोक में इस वित्तीय वर्ष के दौरान इनकी कर योग्य आमदनी 130 करोड़ रुपए से कुछ अधिक होने का अनुमान है। बता दें, कोविड नाइन्टीन के वित्तीय कुप्रभावों के बावजूद इनकी आमदनी बढ़ी है। वह इस साल भी Jharkhand के सबसे बड़े व्यक्तिगत करदाता बन गए हैं। क्रिकेट जगत में आने के बाद से वह लगातार Jharkhand के व्यक्तिगत सबसे बड़े करदाता रहे हैं। बाबा बैद्यनाथ धाम में तैयारी। Jharkhand के देवघर स्थित बाबा बैद्यनाथ धाम में श्रावणी मेले में जलार्पण करने आए भक्तों को बेहतर सुविधा देने के लिए सामान्य कतार व शीघ्र दर्शनम कतार को अलग अलग रास्ते से गर्भगृह तक पहुंचाने पर काम शुरू हो गया है। बाबा मंदिर प्रशासक सह डीसी मंजूनाथ भयंती के निर्देश पर तेजी से कार्य किया जा रहा है। 2000 कूपन जारी होते ही कूपन वाले रास्ते में जाम तथा अफरा तफरी की संभावना को खत्म करने के लिए व्यवस्था को विकसित किया जा रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.